नमस्कार, आदाब। आप सभी का स्वागत है C I T N C R T के लाइव फ़ोन इन कार्यक्रम में। उर्दू के इस कार्यक्रम में नवी कक्षा के सभी तलबा हमारे साथ जुड़ सकते हैं और ई विद्या चैनल नंबर नौ के माध्यम से हमारा ये कार्यक्रम देख सकते हैं। कार्यक्रम का जो विषय है वो है जीने का सलीका। ये एक नस्र है जिसे हम अंग्रेजी में प्रोज भी कहते हैं। और हम आपसे जानना चाहेंगे, क्या आप जानते हैं जीने का सलीका कौन सा होता है? क्या सिर्फ एक ही जीने का सलीका होता है या कुछ और भी? और इस प्रोज में आखिर कहा क्या गया है? तो हम जानेंगे आज बहुत सारी जानकारी इसके बारे में। और अगर आपके पास कोई सवाल है तो हम तक ज़रूर पहुंचाइए, फ़ोन कर सकते हैं, नंबर है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ। अगर ईमेल करना चाहें तो Email ID होगा D T H dot class nine at the rate C I T dot N I C dot I N. मैं हूं तन्वी खुराना और आप सभी का, आप सभी की मुलाकात करवाना चाहूँगी हमारे आज के मेहमान से। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद आरिफ। स्वागत है सर आपका।
आदाब।
सर हैं हमदर्द पब्लिक स्कूल नई दिल्ली से और हमें इस प्रोज को पढ़ के सुनाएंगे और इसके बारे में बहुत सारी जानकारी भी देंगे। तो इस कार्यक्रम को शुरू करने से पहले हम आप सभी को बताना चाहेंगे that we extremely proud of the fact that India assumed G twenty presidency um, for the first time in the country, and uh, it will convene the G twenty Leaders Summit for the first time. And uh, a nation deeply committed to democracy and multilateralism, India's G twenty presidency would be a watershed moment in her history, as it seeks to play an important role by finding global pragmatic solution for the well-being of all, and in doing so manifest its true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or should I say the world is one family. तो चलिए इसी जानकारी के साथ, इसी सूचना के साथ हम इस कार्यक्रम को शुरू करते हैं और सर से पूछना चाहेंगे, सर ये जो नस्र है जीने का सलीका, इसमें आज हमारे जो दर्शक हैं, नवी कक्षा के जो तलबा हैं, वो क्या सीखने वाले हैं?
जी। तो पहले तो मैं तमामी सामीन को और ख़ुसूसन नवी जमात के तलबा को मैं आदाब कहता हूँ और उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि वो ख़ुसूसन इस सबक़ की जानिब तवज्जो करें। बहुत ही अहम सबक़ है और इसमें ज़िंदगी के बहुत सारे राज़ खोले गए हैं। ज़ाहिर सी बात है, कोई अदीब या कोई फ़नकार जब कोई चीज़ लिखता है तो उसके पास ज़िंदगी का तजर्बा होता है, वो कुछ सिखाना चाहता है, कुछ लोगों को देना चाहता है। तो आइए हम पढ़ते हैं कि इसमें हमारा मुसन्निफ़ या हमारे जो राइटर हैं उन्होंने कौन सी बात बताई है और जीने के कौन से राज़ को खोला है। तो आइए सबसे पहले हम ये शुरू करते हैं कि जी इसके मुसन्निफ़ कौन हैं और ये किस सिन्फ़ से ताल्लुक़ रखता है। ज़ाहिर सी बात है बच्चों, आपने बहुत सारी नज़में पढ़ी हैं, गज़लें पढ़ी होंगी, उसी तरह से प्रोज़ में आपने ड्रामे पढ़े हैं, अफसाने पढ़े होंगे, लेकिन उसी से मिलता जुलता एक चीज़ है मज़मून। तो मज़मून जिसे हम इंग्लिश में एसे कहते हैं, तो आइए थोड़ा सा एसे के बारे में जानते हैं कि इसमें क्या चीज़ होती है, फिर उसके बारे में हम मज़मून की जानिब चलते हैं। तो देखिए हमारे सामने जो बुक है उसका नाम है नवाए उर्दू, और इससे हमने जो सबक लिया है वो है जीने का सलीका, और इस ये है एक मज़मून। तो मज़मून की ख़ासियत क्या होती है? तो बच्चों सबसे पहली चीज़ हमें ये जान लेना ज़रूरी है कि मज़मून किसे कहते हैं। किसी भी मौजू पर मालूमाती या तजज़ियाती तहरीर को मज़मून कहते हैं। यानी एक तो मालूमाती चीज़ हो और दूसरा उसके साथ उसका तजज़िया किया गया हो, तो ये हो गया मज़मून। अब उस मज़मून को कैसे हम पता करेंगे ये चीज़ मज़मून है? तो मज़मून में कौन कौन सी चीज़ें होती हैं? सबसे पहले तमहीद होती है। थोड़ा सा हम जब मज़मून लिखते हैं तो उसमें तमहीद के तौर पर कुछ बातें लिखते हैं, फिर उसका तारुफ़ बयान करते हैं, फिर उसका पस मंज़र जिसके हम बैकग्राउंड कहते हैं उसके बारे में हम थोड़ा सा लिखते हैं। फिर मंशा क्या होता है, यानी लिखने का मकसद क्या है, हम उससे क्या सिखाना चाहते हैं, हमारा मकसद क्या है, क्यों मज़मून हम लिख रहे हैं, तो उसके बारे में थोड़ा सा लिखा जाता है। फिर उसके बाद असल मज़मून की तरफ आते हैं जिसको हम नफ्स मज़मून कहते हैं, और उसके बाद ख़ात्मा होता है। तो इस तरह हमारा एक मज़मून मुकम्मल हो जाता है। उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होती हैं मज़मून में, जैसे अफ़साने में बहुत सारी चीज़ें इसी तरह के अफ़साने मिल जाएंगे, इसी तरह के आपको दूसरी असनाफ़ में मिल जाएगी। फ़र्ज़ कर लीजिए तनकीद भी इसी तरह की मिल जाएगी, सफ़रनामे में भी मिल जाएंगे, लेकिन इसमें क्या अहम चीज़ है जिसको बकिया चीज़ों से ये मज़मून अलग हो जाते हैं। तो इसमें कुछ चीज़ें हैं, हमने लिख कर कुछ पॉइंट्स हैं मैं लिख कर लाया हूँ, तो मैं चाहता हूँ इसकी वजाहत कर दूँ तो ज़्यादा आसानी होगी। जिसमें से पहली चीज़ है इल्मियत, कि इल्मियत की बुनियाद पर मज़मून लिखा जाता है। उसके अलावा उसमें संजीदगी होती है, रब्त तसलसल होता है, लफ्ज़ों का सही इंतख़ाब किया जाता है, जुमलों की साख्त पर ध्यान दिया जाता है। उसके अलावा अंदाज़ बयान जिसको हम स्टाइल कहते हैं या उसलूब कह लीजिए, यानी इंसान जो भी लिखता है, हर इंसान की अपनी एक कुछ प्रायोरिटीज़ होती है, कुछ उसकी खासियत होती है, तो वो अपनी उस खासियत को उसमें डालता है मज़मून में, या जो चीज़ भी वो लिखता है तो वो चीज़ अपनी खासियत को उसमें डालता है ताकि उससे पता चले कि ये इस, इसका लिखा हुआ है। तो इसको इनफरादियत कहते हैं। या ये कह लीजिए कि ये एक तरह का स्टाइल है लिखने का, हर इंसान का अपना स्टाइल होता है किसी बात को कहने का, किसी बात को लिखने का। तो ये हो गया उसलूब। उसके अलावा फिर है मंतकी तरतीब, किसी बात को हम लॉजिकल अंदाज़ में समझाते हैं, यूँ ही हवा में कोई बात नहीं कही जाती मज़मून में, बल्कि बहुत ही लॉजिक के तौर पर उसको बताया जाता है कि अब क्या हुआ, अब क्या होने वाला है, कब का, ताकि उसकी अक्ल जो पढ़ने वाला है उसकी अक्ल उसे कबूल कर ले। दूसरी बात है, उसकी अगली बात है मुदल्लल, यानी बहुत दलील के साथ हम इसको प्रूफ करते हैं। उसके अलावा कतईयत होती है, शफ़ाफ़ियत होती है, यानी उसके अंदर कोई गुंजलक बात नहीं की जाती, बिल्कुल क्लियर कट मामला होता है मज़मून का।
उसके अलावा फिर हम देखिए इसमें हमने लिखा है कि मौजू जो है इसकी मौजू में बड़ी वसात है। इसमें बहुत सारे उस बहुत सारे टॉपिक्स पर मजमून लिखे जा सकते हैं, जैसे अदबी मजमून हो गया, गैर अदबी मजमून है, अखलाकी है, इस्लाही, मजहबी, सवानही, समाजी, इस तरह के बहुत सारे दुनिया के बहुत सारे साइंस है, टेक्नोलॉजी है, माहौल माहौलियाती आलूदगी है, इन तमाम चीज़ों पर मजमून लिखे जा सकते हैं और हमने उसूल बता दिए हैं कि मजमून कैसे लिखा जा सकता है। तो आइए अब हम मजमून की तरफ चलते हैं। इस मजमून के राइटर का नाम है ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन। ये बहुत अच्छे और बहुत ही बड़े मा, मा, माहिर तालीम थे। हिंदुस्तान के बड़े माहिर तालीम में इनका नाम आता है। इनके बारे में कहा जाता है कि दुनिया के सात बड़े माहिर तालीम में से एक नाम ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन का है। इनका ताल्लुक़ जो है पानीपत से था और ये पानीपत के बाद वहीं पर जो है इब्तदाई तालीम हासिल की। उसके बाद फिर ये इंग्लैंड चले गए। इंग्लैंड से आने के बाद अलीगढ़ में एजुकेशन फैकल्टी से में मुलाजमत अख्तियार कर ली और वहीं पर जो है वो प्रिंसिपल के अहदे से सुबुक सुबुकदोश हुए। और इस तरह इन्होंने फिर उसके बाद वहाँ से मुलाजमत से रिटायर होने के बाद इन्होंने तालीम के मैदान में बहुत सारे काम किए। इनके बारे में लिखा गया है कि माहिर तालीम उन्होंने आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद हिंदुस्तान में तालीमी उमूर के सिलसिले में कई मकामात पर मुख्तलिफ़ हैसियतों से काम किया। तो ये इनकी बहुत सारी जो है जहतें हैं, इनकी शख्सियत की, इनकी पर्सनालिटी की बहुत सारे डायमेंशंस हैं जो इन इसमें बयान किया गया है। और फिर ख़ास तौर से इसमें आखिर में बताया गया है कि उर्दू अदब में इनका क्या मकाम है। उर्दू में ज़ाहिर सी बात है कि इन्होंने जब उस फील्ड में काम किया है, एजुकेशन के फील्ड में, तो फिर उसका इन्होंने कुछ लिखा कि कैसे हम अच्छी चीज़ों को सिखा सकते हैं बच्चों को। तो इनके उर्दू के उर्दू जो लिखी इन्होंने या जो मजमून इनका है वो अपनी बात को बयान करने के लिए छोटे छोटे अल्फाज से वो काम लेते हैं जो बहुत से लोग बड़े बड़े अल्फाज में भी नहीं कर सकते। यानी बहुत छोटे छोटे जुमले में बहुत सादे अंदाज में इन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बातें कह दी हैं। तो आइए मजमून की तरफ चलते हैं। मजमून चूँकि बड़ा है तो हम चाहेंगे इसे थोड़ा जल्दी से पढ़ दें या अगर कुछ ख़ास ख़ास इसके जो निकात हैं उसे हम बयान कर देंगे। तो पहले हम थोड़ा सा मजमून को पढ़ देते हैं ताकि आपको लगे कि हाँ मजमून कैसे पढ़ा जाता है, उसके अल्फाज क्या क्या हैं। तो ये आप बाद में भी हमसे पूछ सकते हैं। तो पहले मैं मजमून चाहूँगा कि जो है ये पढ़ दूँ।
जी।
तो मजमून इस तरह से है कि मैं ऐसे मशाहिर की सोहबत में बैठा हूँ जिनकी गुफ्तगू में वो लोच, दिल आवेज़ी और सलीका होता है कि वहाँ से उठने को दिल ना चाहे ना चाहे। मसलन sir Tej Bahadur Sapru, Sarojini Naidu, Maulana Azad, sir Ras Masood, doctor Iqbal, doctor Zakir Hussain जैसी कैफ शख्सियात ऐसी हैं कि उनके बगल अगर हम बैठते हैं तो उनसे उठने का मन नहीं करता उनके बगल से। आगे लिखा है कि इस कशिश की वजह महज़ ये न थी कि वो ज़बान पर कुदरत रखते थे या रखते हैं, बल्कि उनका दिमाग रोशन और मुरत्तब था। उन्हें दरअसल कुछ कहना होता था। उनकी सीरत उनके तजर्बों से मालामाल थी। वो अपने सुनने वालों में दिलचस्पी रखते थे।
उन्हें अपनी ज़िंदगी और तजुर्बों में शरीक करना चाहिए थे, करना चाहते थे। और जमहूरियत के इस ज़माने में जब ज़बान से तरगीब और तबादला ख़्याल का ज़्यादा से ज़्यादा काम लिया जाता है, अच्छी अच्छी गुफ्तगू न सिर्फ़ एक समाजी हुनर है बल्कि एक सियासी हथियार भी है जिसका सही इस्तेमाल सीखना ज़रूरी है। देखिए, बहुत ही पते के बाद इसमें बताइए कि अगर हमारी ज़बान अच्छी होगी तो हम बहुत ही अच्छे अंदाज़ में अपनी बात को, हम अपनी छोटी सी बात को भी बहुत बहुत अच्छे अंदाज़ में पेश कर सकते हैं। और इसमें इन्होंने एक आखिर में ये कहा गया है कि एक सियासी हथियार भी है, यानी देखिए अगर हमें किसी भी फील्ड में जाना है तो हमारी ज़बान यानी हमारा जो कम्युनिकेशन स्किल है वो बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। तो जब तक हम अपने इस ज़राए तरसील में हम अच्छे नहीं होंगे तब तक हम अच्छी गुफ्तगू जब तक नहीं कर पाएंगे तब तक हम अपनी किसी चीज़ को अच्छे अंदाज़ में नहीं पेश कर सकते। फिर आगे लिखा है कि अच्छे लोगों और अच्छी किताबों को की सोहबत के अलावा तीसरी चीज़ जो अच्छी ज़िंदगी की बुनियाद है वो काम है। इससे मुतालिक हमारे सदर डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन ने अपने खुतबे में लिखा है कि काम बेमकसद नहीं होता, काम कुछ करके वक्त काट देने का नाम नहीं है, काम खाली दिल लगी नहीं, काम खेल नहीं, काम काम है, बामकसद मेहनत है, काम दुश्मन की तरह आप अपना मुहासबा करता है। यानी काम जो है वो बार बार उसे काउंट करता है कि यह मेरा जो काम करने वाला है वो कितना अच्छे तरीके से मुझे अंजाम दे रहा है, और इसमें जो पूरा उतरता है तो वो खुद वो तो वो खुशी देता है और जो कहीं नहीं मिलती। काम रियाज़त है, काम इबादत है। वाक़या ये है कि इंसान की शख्सियत उस वक्त तक किसी हसीन सांचे में नहीं ढल सकती जब तक उसके दिल में इस अंदाज़ से काम करने की लगन पैदा ना हो। हकीर से हकीर काम में माने और लुत्फ़ पैदा हो सकता है, बशर्ते कि काम करने वाला इसका रिश्ता बड़े मकसद के साथ कायम करे। तो देखिए इसमें इन्होंने ये बताया कि हम छोटे से भी छोटे काम हो, हमारा मकसद जो है ये होना चाहिए, कोई भी काम हमारा छोटा नहीं होना चाहिए, हम उस काम को बड़ा समझे कि हमारे सामने बहुत बड़ा काम है, इसे हम अंजाम देना है। फिर उसके अलावा इन्होंने दो मज़दूरों का जिक्र किया है कि दो मज़दूर जो है एक पहाड़ पर काम कर रहे थे और दोनों पत्थर तोड़ रहे थे। तो एक से पूछा कि भाई तुम क्या कर रहे हो, तो उसने कहा कि मेरी किस्मत में पत्थर तोड़ना लिखा है तो मैं पत्थर तोड़ रहा हूँ। जबकि दूसरे ने ये कहा कि जो है कि हमारा जो है हम इससे जो है पत्थर तोड़कर एक जो है इबादत गाह बनाएंगे। तो फिर इन्होंने बताया कि ज़ाकिर हुसैन साहब ने कि देखिए दो ही दोनों पत्थर तोड़ने हैं और दोनों का मकसद क्या है। एक ये कह रहा है कि मेरी किस्मत में जो है लिखा हुआ है कि हम पत्थर तोड़ें और दूसरा कह रहा है कि हम इससे बहुत खूबसूरत सा घर बनाएंगे।
जी।
तो काम दोनों पत्थर तोड़ने कर रहे हैं लेकिन दोनों के काम में कितना फ़र्क है। तो इसी चीज़ को इन्होंने बयान किया है कि हमें चाहिए कि हम काम को अच्छे अंदाज़ में उसको लें, उसको जो है ये ना समझे कि हमारे ऊपर बोझ है, बल्कि उसको हम अच्छे अंदाज़ में करने की कोशिश करें।
हम्म। जी। हम्म।
फिर आगे इन्होंने लिखा है कि लेकिन जीने का सलीका सिर्फ बड़े बड़े उसूलों की पाबंदी पर मुनहसिर नहीं, इसमें बहुत सी छोटी चीज़ें भी हैं।
हम्म। जी।
एक मामूली इंसान की ज़िंदगी का हर लम्हा ऐसी सतह पर बसर नहीं होता जहां हर कदम पर मंसूर की तरह अनल हक कहने की ज़रूरत है।
हम्म।
कहने कि यहाँ पर अपने आप को बहुत बड़ा साबित करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हम जो है मामूली इंसान की ज़िंदगी का हर लम्हा ऐसी सतह पर बसर नहीं होता जहाँ हर कदम पर मंसूर की तरह अनल हक कहने की ज़रूरत है। यानी हम ये ना अपने आप को बहुत बड़ा कहें, जब हम बड़े बन जाएंगे तब बड़ा काम करेंगे, बल्कि हम छोटे सतह पर भी बड़ा काम कर सकते हैं।
जी सर, आ, हम आपसे एक सवाल पूछना चाहेंगे यहाँ पे।
ऐसी बात है। जी
आ, जो हमारे दर्शक हैं वो जानना चाहेंगे कि ये जो इतना खूबसूरत सा प्रोज़ लिखा है, इसके पीछे क्या जो लिखने वाले की कोई इंस्पिरेशन रही होगी, क्या उन्होंने कुछ सोचा होगा या उनके आसपास कुछ हुआ होगा तो उन्होंने ऐसा लिखा?
जी। अच्छा, इन्होंने चूँकि ये बाहर गए हैं, पूरी दुनिया देख कर आए, तो अच्छा उस ज़माने में, जिस ज़माने में हिंदुस्तान में थे उस वक्त जो है आज़ादी की तहरीक चल रही थी, लोगों को देखा यहाँ पर, तो जब बहुत सारे लोगों को देखने के बाद फिर इन्हें लगा कि नहीं कि हमारे हमें ज़रूरत है कि हम लोगों को कुछ बताएं, जो कुछ हमने सीखा है तो चाहते हैं कि आवाम तक पहुँचे, लोगों तक पहुँचे कि असल ज़िंदगी का राज़ क्या है, कैसे हम इंसान खुद अपने आप को जो है अच्छा इंसान बना सकते हैं, अपनी पर्सनालिटी को कैसे कैसे डेवलप कर सकते हैं।
जी। जी। हम्म। जी।
तो ये तमाम चीज़ें इन्होंने जब पूरा देख कर आए तब उनको ये तहरीक मिली कि नहीं हमें कुछ लिखना चाहिए और लिख कर लोगों को बताना चाहिए।
हम्म।
तो उसी तरह से इन्होंने ये मज़मून भी लिखा है।
जी।
तो मज़मून हम पढ़ रहे थे, तो आइए थोड़ा सा और रह गया है, इसको हम मुकम्मल करते हैं।
जी।
आगे चलते हैं कि इसमें इन्होंने लिखा है कि दूसरे, इसमें बहुत सारी चीज़ें जहाँ बहुत इन्होंने लिखा है, उसमें लिखा है कि दूसरे के हुकूक की पासदारी और उनकी राय का एहतराम। यानी जब तक हम दूसरे की बातों को अच्छी तरह सुनेंगे नहीं तो हमारी बात अच्छी से अच्छी तरह नहीं सुनी जाएगी। इसलिए हमें चाहिए कि पहले हम दूसरे की बातों को सुनें। उसके अलावा कहा इन्होंने खुश मिजाजी, हमारा मिजाज जो है खुश होना चाहिए। यानी हमारा, जब हम किसी के सामने मिलें या किसी के सामने बात कर रहे हैं तो हमारे चेहरे पे उदासी ना हो या हमारा चेहरा लटका हुआ ना हो, बल्कि हमें हमारे अंदर जो है चेहरा पे चेहरे पे एक तरह की खुशी होनी चाहिए ताकि सामने वाले को लगे कि हाँ ये जिससे हम बात कर रहे हैं वो बहुत अहम शख्सियत है या उसकी बात सुनी जाएगी। अगर हमारे अंदर बोझलपन होगा या हमारे अंदर उकताहट होगी तो हमारी बात भी नहीं सुनी जाएगी। तो इसलिए किसी बात को कहने से के लिए हमारे अंदर जो है, जिसको कहते हैं हम पर्सनालिटी डेवलपमेंट, यानी हमारी पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए, देखने में हम हमारे चेहरे पे खुशी हो, हमारे हमारे कपड़े अच्छे हों, हमारे बात करने का तरीका तरीका अच्छा हो, हमारे अल्फाज अच्छे हों, हमारे जुमले अच्छे हों, तो तभी हमारी बात सुनी जाएगी। अच्छा, इसके अलावा फिर उन्होंने लिखा है कि ज़राफ़त और ख्वाह मख्वाह की दिल शिकनी और बदगोई से परहेज़। एक चीज़ इन्होंने बताई कि दिल शिकनी, किसी का दिल तोड़ना, ऐसी बात ना कि हम कभी कभी मजाक में बहुत ऐसी बातें कह जाते हैं, सोचते हैं कि सामने वाले को अच्छा नहीं लगा या सामने वाले जो है उसकी उसने बुरा नहीं माना, लेकिन हो सकता है उसके दिल को कोई बात लग गई हो। तो इसलिए क्या दिल शिकन, दिल को तोड़ना नहीं चाहिए, दिल शिकनी नहीं करनी चाहिए किसी की। और बदगोई से परहेज़, यानी बुरा बद बुरा बोलना किसी के बारे में। हम हंसी हंसी मजाक मजाक में किसी को उल्टी सीधी बात कह देते हैं तो वो कहते हैं कि हो सकता है कि अभी सामने वाला जो है वो इजहार ना करे, लेकिन वो उसके दिल को बुरा लग सकता है। तो इन हमारी शख्सियत उसी वक्त अच्छी हो सकती है या हमें हमें जीने का सलीका उसी वक्त हमारे अंदर पैदा हो सकता है जब हमारे हमारी गुफ्तगू करने का अंदाज़ अच्छा हो, हम किसी को बुरा ना कहें। फिर आगे इन्होंने लिखा है।
मेरा ख़्याल है कि हमारी आए दिन की ज़िंदगी में बहुत से नफ्सियाती दुख और महरूमियों महरूमियाँ इस वजह से पैदा होती हैं कि हम अपने दोस्तों, अज़ीज़ों और हम जिनसों से मेहरबानी, फ़य्याज़ी और हमदर्दी का सलूक नहीं करते। अच्छा, ये देखिए, एक चीज़ तो इन्होंने ऊपर बताई, दूसरी चीज़ बताई कि मेहरबानी, फ़य्याज़ी और हमदर्दी, यहाँ पर तीन लफ्ज़ जो है इन्होंने बयान किए कि अगर हम किसी से मिलते हैं, अपने दोस्तों से, अज़ीज़ों से या अपने रिश्तेदारों से, तो हमारे अंदर मेहरबानी होनी चाहिए, हम उसके उनके तई मेहरबान हो। दूसरी चीज़ इन्होंने बताई कि फ़य्याज़ी हो। फ़य्याज़ी कहते हैं कि मेहमान नवाज़ी, सखावत, कुछ खर्च कर देना, बहुत ज़्यादा कंजूसी नहीं। तो कहा कि जो है अगर कोई आ, हमारे घर आता है, दोस्त आते हैं, रिश्तेदार आते हैं, तो हमें चाहिए कि उनकी थोड़ी सी हम खातिर तवाज़ो करें, उनके उनकी जो है उनके लिए मेहमान नवाज़ी करें, तभी ये जो है हमारी शख्सियत अच्छी होगी, तभी हमारी पर्सनालिटी अच्छी होगी। फिर उसके अलावा बताया कि हमदर्दी का सलूक, यानी अगर कभी किसी के साथ कोई परेशानी आ जाए, कोई दुख आ जाए, तो उसके तई हमारे अंदर हमदर्दी होनी चाहिए। तो यही ज़िंदगी का राज़ है। जीने का सलीका इन्होंने ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन ने यही बताया है कि जीने का सलीका इसी वक्त पैदा हो सकता है जब हमारे अंदर मेहरबानी हो, फ़य्याज़ी हो, एक दूसरे के तई हमदर्दी हो। इनके बारे में दूसरे लोगों के सामने गैर ज़िम्मेदारी के साथ ऐसी बातचीत करते हैं जिससे इनके नेक नामी पर बुरा असर पड़े। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो अपने आप को दूसरों के सामने अपनी बड़ाई इस तरह बयान करते हैं ताकि जो है वो लोग उनको बड़ा कहें, लेकिन जबकि क्या होता है कि ये उनके ऊपर बुरा असर पड़ता है। ये महज़ तफरीहन और गर गर्मी महफ़िल की खातिर ऐसी गुफ्तगू में शामिल हो जाते हैं। दूसरों की बुराई को बगैर जांच पड़ताल के आसानी से मान लेते हैं। उनको शुबा का फ़ायदा भी नहीं रह, नहीं उनके उनको शुबा का फ़ायदा भी नहीं देते, बल्कि ये जानते हैं, जानते हुए भी कि वो बेकसूर हैं, हम जुरात से काम लेकर उनके हक़ में कलमे खैर नहीं कहते। तो इसलिए कहा गया कि हमें जो है दूसरों के लिए कलमे खैर यानी अच्छी बातें हमारे मुंह से निकलनी चाहिए। किसी के हंसी मजाक में ऐसी बातें ना कहें कि उसका दिल दुख जाए। फिर आगे इन्होंने बहुत सारी बातें लिखी हैं, तो मैं कुछ अहम पॉइंट्स की तरफ इशारा करता हूँ मैं, जिसमें इन्होंने लिखा है कि जो शख्स इस किस्म की तबीयत और दिलो दिमाग रखता है वो उम्र भर के लिए एक रोग ख़रीद लेता है। मैंने ऊपर बताया कि जो इस तरह की हरकत करता है, दूसरों का मजाक उड़ाता है, दूसरों के ऐब जुई करता है, दूसरों के अंदर खामी निकालता है, तो ऐसे लोग क्या होते हैं, जो शख्स महज इस किस्म की तबीयत और दिल व दिमाग रखता है वो उम्र भर के लिए एक रोग खरीद, यानी उसके अंदर एक तरह की बीमारी पैदा हो जाती है और वो हर चीज़ में कुछ ना कुछ बुराई निकालना शुरू कर देता है। तो उसके आगे फिर इन्होंने लिखा है जो शख्स इस किस्म की तबीयत के, अच्छा ये हो गया, उसके अलावा कि रोग ख़रीद लेता है, ना ना खुद वो ना खुद खुश रह सकता है, ना दूसरों को खुश रखता है। बरखिलाफ़ इसके खुश मिजाजी रोज़मर्रा की ज़िंदगी और रिश्तों में लुत्फ़ और शीरीनी पैदा करती है और सही किस्म की ज़राफ़त बहुत सी नागवारियों का इलाज है। तो ये बहुत सा अगर हमारे अंदर शीरीनी पैदा हो जाए, हमारी ज़बान के अंदर शीरीनी पैदा हो जाए, तो बहुत सारी चीज़ों, बहुत सारी बुराइयों को ये ख़त्म कर देती है, यानी बहुत सारी मतलब दुश्मनियों को ये मिटा देती है। वो ज़राफ़त जिसका मकसद दिल दुखाना ना हो, जो दिल सोजी और हमदर्दी के साथ हिमाकतों पर तंज करे लेकिन किसी की ज़ाती तहकीर ना करे, जो दूसरों से ज़्यादा ख़ुद अपनी हिमाकतों का खाक खाक उड़ाए और अपने बारे में दूसरों की ज़राफ़त को झेल सके। कहते हैं कि वो लोग जो दूसरों यानी अपना मजाक तो उड़ाते हैं और दूसरा अगर कोई इनसे मजाक करता है तो वो उसको झेलने की यानी बर्दाश्त करने की ताकत रखते हैं।
जी।
तो ये ये है जीने का सलीका। अगर हमसे अगर कोई हम हमारी हमारी बुराई करता है या हमारे तनकीद करता है हमारे ऊपर, तो हमें चाहिए कि हम उसको एक्सेप्ट करें, उसको मानें। अगर हाँ हमारे अंदर बुराई है तो हमें माननी चाहिए, ना कि उसके उसके साथ जो है हम बहस करें या उसको हम कुछ उल्टा जवाब दें। तो ये अच्छे जीने के सलीके के बारे में बताया गया कि ये है जीने का सलीका। फिर आगे बहुत सारी चीज़ें जहाँ इन्होंने बताई हैं, उसमें एक चीज़, एक अहम चीज़ इन्होंने ये बताई है कि इंसान जो है इन ये उसके अलावा इनकिसारी के बारे में बताया कि ये इनकिसार और ख़ुद शनासी की सिफत भी ज़िंदगी की गुनागू नक्शे में एक लतीफ़ रंग भरती है। यानी अगर हमारे अंदर इनकिसारी है, इनकिसारी मतलब कि झुकना, यानी अगर कोई सामने वाला बड़ा बनना है तो हम चाहेंगे हम हम उसके आगे जो है थोड़ा सा झुक जाएं, थोड़ा सा कमज़ोर पड़ जाएं, अपने आप को अगर हम कमज़ोर कर लेते हैं तो ये है इनकिसारी। तो ये झुक जाना, इनकिसारी पैदा करना अपने अंदर, ये इंसान की कहते हैं कि बड़े होने की खूबी है ये। उसके अलावा कुछ लोग ऐसे जो खुद परस्त खुद परस्ती करते हैं, यानी अपने आप को ये बताते हैं कि मैं अपने आप से सिर्फ मोहब्बत करता हूँ। तो ये खुद परस्ती, ये बहुत सारी चीज़ें जो है इंसान को बीमारी की तरफ ले जाती है। फिर आखिर में इन्होंने ये बताया है कि हमें हमें कैसे जो है हम अपनी ज़िंदगी को और बेहतर बना सकते हैं। यानी इस मकसद के लिए उसकी हुस्न शनासी और हुस्न आफरीनी की सलाहियतों को उजागर करना और उसमें ज़ौक़ जमाल की शमा जलाना ज़रूरी है। यानी अगर हमारे अंदर ज़ौक़ जमाल कहते हैं कि एस्थेटिक सेंस पैदा करना अपने अंदर, यानी जमालियाती हिस्स पैदा करना, अगर हमारे अंदर अच्छी चीज़ों की परख करने की सलाहियत है तो हमारी ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी।
जी।
उसके अलावा इन्होंने आखिर में लिखा है, खूबसूरती से लुत्फ़ उठाने की सलाहियत कुदरत की एक अनमोल then है जो ज़िंदगी में मुसर्रत का रंग भरती है और उसको तरह तरह से मालामाल करती है। ख्वाह व खूबसूरती आलम फ़ितरत में पाई जाए या इंसानों के ख़द्द खाल में, या इल्म और हक़ की तलाश में, या आर्ट और दस्तकारी की तख्लीक में, ये तमाम चीज़ें, यानी अगर हम ज़िंदगी की, यानी अगर हम इल्म हासिल कर रहे हों या अगर हम कोई काम कर रहे हों, इन्होंने कहा कि इंसान की अपनी पर्सनालिटी है, या अगर कुदरत यानी इस पूरी यूनिवर्स को अगर हम देखें, आलम फ़ितरत जिसको कहते हैं इन्होंने, तो इन तमाम चीज़ों को मतलब कैसी चीज़ें खूबसूरत हो सकती हैं। तो ये सब खूबसूरती उसी वक्त पैदा हो सकती है जब हमारे अंदर ये सब सलाहियतें पैदा हो, इनकिसारी पैदा हो, हमदर्दी पैदा हो, फैयाज़ी हो, सखावत हो, तब जाके हमारी ज़िंदगी जो है सलीक़ेमंद होगी और हम कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं, हमारी पर्सनालिटी अच्छी हो सकती है।
बिल्कुल।
फिर आखिर में हमने इसमें, अच्छा इस तरह ये सबक तो हमारा मुकम्मल हो जाता है, और आखिर में हमने इसमें कुछ अल्फाज माने हैं, इसका हमने इसमें बीच में ज़िक्र कर दिया है।
जी।
और गौर करने की बात है, सवाल जवाब है, ये तो आपका इसका जवाब दिया हुआ है इसमें। आखिर में अमली काम है इसमें, तो अमली काम में सिर्फ मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा। इसमें दूसरा पॉइंट देखिए कि इस मजमून में एक जगह दो लफ्ज़ आए हैं, बामकसद और बेमकसद। इन अल्फाज में सिर्फ बे और बा के इस्तेमाल से लफ्ज़ के माने ही बदल गए हैं, यानी बे लगाने से और बा लगाने से मफ़हूम बदल जाता है। जैसे अब बा बा जैसे बद अखलाक, जैसे बेइज्जत बाइज़्ज़त, बेअखलाक बद अखलाक बा अखलाक, तो इसी तरह बहुत सारे लफ्ज़ बन जाते हैं। और आखिर में हमने इसमें ये लिखा है कि कामयाब ज़िंदगी का राज़ क्या है, कि एक ज़िंदगी कामयाब कैसे हो सकती है। उसमें हमारे अंदर संजीदगी हो, दर्दमंदी हो, हमदर्दी हो, अदब है, अखलाक है, सखावत, फैयाज़ी, ये सब हमने बता दिया। अच्छी आदत है, बुज़ुर्गों का एहतराम है, वक्त की कदर करना है, चीज़ों का दुरुस्त इस्तेमाल, जो चीज़ें हमें मिली हैं, यानी खुदा ने जो नेमत हमें दी है उसका हम सही इस्तेमाल कर दें, उसको हम मतलब यूं ही ज़ाया ना होने दें, बेकार ना ज़ाया होने दें। फ़र्ज़ कर लीजिए कि हम पानी अगर हमें खुदा ने दिया है तो हम यूं ही उसको ज़ाया ना होने दें। कभी कभी जो है ऐसी पानी खुला रहता है तो ये बहुत मतलब लोगों के लिए तकलीफ़ देह बात है।
जी।
तो हमें चाहिए कि ऐसी चीज़ों का हम एहतराम करें और तभी हम एक कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं।
बिल्कुल। जी, तो मुझे लगता है जो बच्चे हैं अ, उन्हें भी ये ज़िंदगी कामयाब बनाने की पूरी-पूरी अ, राइट है, पूरा-पूरा उन्हें वक़्त भी मिलेगा। तो जितनी भी आपने हमें चीज़ें सिखाई, समझाई सर, जीने का सलीका इस तरह से होना चाहिए, प्यार से बात करनी चाहिए, हमदर्दी रखनी चाहिए और भी बहुत सारी बातें। तो मुझे लगता है बच्चों ने इससे बहुत कुछ सीखा है और बहुत ही अच्छा कार्यक्रम था आज ये हमारा। सा बेहद शुक्रिया आपका हमारे साथ आज जुड़ने के लिए।
शुक्रिया, तमामी अहबाब का शुक्रिया।
जी, शुक्रिया करना चाहेंगे हम अपने सभी दर्शकों का, ख़ास तौर पे नवी कक्षा के सभी तलबा का हमारे साथ आज जुड़ने के लिए। और किसी भी कारणवश आपने इसे नहीं देखा है तो आप इसे देख सकते हैं NCERT official हमारे You tube Channel पर। थोड़ी देर में अपलोड हो जाएगा तो आप इसे वहाँ पर देख सकते हैं। और हम इस वक्त यहाँ आपसे इजाज़त लेंगे, पर थोड़ी देर में लेकर आएंगे हमारा एक ख़ास कार्यक्रम जो कि है सीरीज़ ऑन साइबर जागरूकता दिवस, और जिस विषय पर बातचीत होगी वो होंगे एथिक्स सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स। तो अपने सवाल हम तक ज़रूर पहुंचाइए और जुड़े रहिए ई विद्या चैनल्स के माध्यम से। मैं हूं तन्वी खुराना और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।